तो यहाँ पे cryptocurrency मार्केट में हमने पास कुछ हफ्तों में, कुछ महीनों में देखा सोलाना को पंप होते हुए बहुत ही मैसिव तरीके से। और अब जब सब लोगों का ध्यान सोलाना पे है तो सोलाना जैसा ही एक पंप एक कॉइन में बन रहा है। अगर आप उस पर ध्यान देते हो, उसके इकोसिस्टम पे ध्यान देते हो, तो अगले दो से तीन महीने दोस्त आपके काफ़ी अच्छे जाने वाले हैं। और आज की वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ पूरा एनालिसिस उस कॉइन के अराउंड। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपको नाम बता के वीडियो को कर दिया जाएगा बंद, आपको टेक्निकल लेवल्स, आपको फंडामेंटल्स और आपको मार्केट के सेंटिमेंट के साथ खेलना कैसे है ये भी आज की वीडियो में बताया जाएगा। तो आज की वीडियो को चालू करेंगे without wasting any time. But एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा अगर आप चैनल पर नए हैं, because this is the best crypto currency YouTube channel और जैसा कंटेंट हम आपको दे रहे हैं शायद ही कोई यूट्यूब पे दे रहा होगा। आज की वीडियो का लाइक टारगेट रखेंगे सिर्फ और सिर्फ वन थाउजेंड लाइक्स का, क्योंकि आप लोगों के लिए वन थाउजेंड लाइक्स करना बहुत ईजी है और हम काफ़ी टाइम देते हैं ऐसी वीडियोस बनाने के लिए। और आपको अगर हमारा चैनल, हमारा कंटेंट पसंद आता है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगर अभी तक आप टेलीग्राम पर नहीं हैं दोस्त तो टेलीग्राम पे अकाउंट बना लीजिए, बिकॉज टेलीग्राम पे हमारा जो पब्लिक चैनल है वहाँ पे हम bull run में जितने भी अपकमिंग जेम्स आएंगे उनकी बाइंग स्ट्रैटेजी आपके साथ शेयर करेंगे। अगर आप नए कॉइन्स में इंटरेस्टेड रहते हैं जो ऑब्वियसली पुराने कॉइन्स को कर देते हैं आउट परफॉर्म, तो आप जाके हमारे टेलीग्राम चैनल पे पिंड मैसेजेस में एक ट्वेंटी सेवन कॉइन्स की लिस्ट है, वहाँ पे नाम पढ़ सकते हैं। नाम अगर आप टेलीग्राम में सर्च करेंगे यहाँ से सो आपको एनालिसिस भी पूरी पूरी मिल जाएगी। और जब भी ये कॉइन्स लॉन्च होंगे तो पूरी पूरी बाइंग स्ट्रैटेजी हम ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं, क्या उसका लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव है, क्या शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव है, आपको मैं बताऊंगा अपने टेलीग्राम पे। तो काफ़ी सारे लोग ट्विटर पे भी नहीं होंगे। अब ट्विटर पे हम डालते हैं कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस जो आपको काम आ सकती हैं, जैसे कि हमने डाली थी यहाँ बिटकॉइन डोमिनेंस और बिटकॉइन से रिलेटेड एक वीडियो जिसके लास्ट में मैंने आपको बोला था कि जब तक ई टी एफ का इवेंट आ रहा है आप लॉन्ग या शॉर्ट ना करें, कोशिश ना करें ई टी एफ इवेंट से पैसे कमाने की। तो अभी तक आपने ये वीडियो नहीं देखी है तो जाके देख सकते हैं ना, आप देख सकते हैं किस तरीके की एनालिसिस हम अपने ट्विटर हैंडल पे देते हैं। ट्विटर हैंडल और टेलीग्राम का ऑफिशियल लिंक दोनों का ही नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्त। किसी और लिंक से ज्वाइन ना करें क्योंकि बहुत सारे स्कैमर्स बैठे हैं आपको स्कैम करने के लिए, तो I don't want कि आपको कोई स्कैम कर दे। और कल यहाँ पे मैंने एक ट्वीट भी किया था, ठीक है, अगर आप देखेंगे नौ जनवरी को यहाँ पे ट्वीट किया था मैंने, शाम को पाँच बजे मैंने बोला था कि मैं सिर्फ मार्केट में बैठ के मार्केट को देख रहा हूँ। सिक्सटी परसेंट मेरी एंट्री है मार्केट में, चालीस परसेंट हाथ में मैंने रखा हुआ है ताकि अगर डंप आ जाता है तो हम एक बाय द डिप अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर पाएँ। मैंने बोला था ये ई टी एफ न्यूज़ जो आएगी ये चौपी होगी, आप अपने स्टॉप लॉस के साथ काम करें। और काफ़ी सारे स्टॉप लॉस, ये काफ़ी सारी लिक्विडेशन कल हमने होती देखी जब यहाँ पे एस ई सी ने ये डिक्लेयर किया कि जो बी टी सी की न्यूज़ थी, जैसे कि आपने देखा होगा कि, अ, गैरी गेंसलर ने बाद में ट्वीट किया, पहले आया ई टी एफ का न्यूज़, राइट। सो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, कुछ चीज़ें आपको मैं समझाना चाहूँगा। सो पहले गैरी गेंसलर ने किया ट्वीट कि यहाँ पे, अ, जो, एसईसी ने किया कि यहाँ पे जो ईटीएफ है वो अप्रूव हो गया और उसके बाद गैरी गेंसलर का ट्वीट आता है कि यहाँ पे ये ट्वीट हमारा अकाउंट जो है वो हैक हो गया था। So this was pure manipulation, longs and shorts दोनों को उड़ा दिया गया। और यहाँ पे एसईसी जैसी बड़ी गवर्नमेंट एंटिटी जो कि यूएस से है ऐसी गलती कर सकती है तो हमारे पैसे का ध्यान कैसे रख सकती है, ये एक इंपॉर्टेंट बात है। अब यहाँ पे आज सुबह एक और फड आ गया मार्केट में कि इंडियन एक्सचेंजेस, मतलब जो इंटरनेशनल क्रिप्टो एक्सचेंजेस हैं उनको एप्पल स्टोर से हटा दिया गया, राइट। सो अब वहाँ पे क्या देखने को मिलता है हमें, हमें देखने को मिलता है फियर। अब यहाँ पे जोक क्या है, जोक ऑफ द डे मैं आपको पहले बताना चाहूँगा, ठीक है। पहले तो इंडियन एक्सचेंज यूज़ करो, यूज़र इंटरफेस बिल्कुल बेकार, यूज़र एक्सपीरियंस जो है वो बिल्कुल बेकार, कस्टमर सर्विस कुछ है नहीं। और उसके बाद आप पूरे दो साल मेहनत करके अब बुल मार्केट में जब पैसा बना लोगे तो कोई इंडियन एक्सचेंज का अगर जो सीईओ है वो भाग जाएगा तो क्या कर लोगे, बिकॉज वहाँ पे लिक्विडिटी नहीं है। सो, हमारी प्रॉब्लम जो इन्वेस्टर्स की है वो टैक्स या टीडीएस नहीं है। हमारी प्रॉब्लम ये है कि इंडिया में कोई भी ढंग का एक्सचेंज अभी तक नहीं है। अगर कोई ढंग का एक्सचेंज आ जाता है तो हम वहाँ पे ट्रेड करेंगे, and that is my call. और उसके बाद बाइनेंस ने यहाँ पे रिप्लाई दिया है, बाइनेंस ने ये बोला है कि ये जो चीज़ हुई है ये हमारे लिए नई नहीं है और हम हमेशा आगे रहते हैं ऐसी चीज़ों में काम करने के लिए। और यहाँ पे देख के तो ये मैसेज लग रहा है कि शायद कंप्लाइंस हो जाएगी और आने वाले टाइम में हम बाइनेंस को लीगली यूज़ कर पाएंगे, जो कि हमारे लिए बहुत बहुत अच्छा होगा, ठीक है। काफ़ी सारे लोगों का कंसर्न है अब यहाँ पे कि फंड्स का क्या होगा, कुकॉइन में भी फंड है, गेट आई ओ में भी है, एम ई एक्स सी में है। तो पहली बात तो ये, अगर आप ट्रस्ट वॉलेट में, अगर आप हार्डवेयर वॉलेट में अपने फंड्स को ट्रांसफ़र करना चाहते हो फॉर द वाइल कर सकते हो, पर पहले उसको सीख लेना, क्योंकि एक भी ट्रांजेक्शन गलत हुई, एक भी कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस आपने गलत पेस्ट किया तो आपका फंड चला जाएगा। तो आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि अपने फंड्स का ध्यान रखें, जल्दबाजी में कुछ ना करें, एक दिन में आपका कुछ भी नहीं होने वाला। जिनकी ऐप चल रही है, यहाँ बोला गया है उनकी चलेगी, आपका फंड सेफ है तो ध्यान से काम करिएगा। और ये जो बाइनेंस साउथ एशिया का ट्विटर हैंडल है जिसका यूज़र नेम आप देख सकते हो बाइनेंस देसी, ये इसको फॉलो कर रखा है रिचर्ड टैंग ने भी, जो कि यहाँ सीईओ हैं बाइनेंस के, और बाइनेंस ने खुद भी फॉलो कर रखा है, तो बाइनेंस का ऑफिशियली हैंडल हम इसको मानेंगे। अब चलते हैं आज के कॉइन की तरफ। अब मैं आपको दोबारा बोल रहा हूँ, आज जब आप शाम को ये वीडियो देख रहे हो साढ़े सात बजे, तो वीडियो तो मैं दिन में रिकॉर्ड कर रहा हूँ, हो सकता है ईटीएफ आ गया हो, डिले हो गया हो, या जो भी होना होगा उसका हो जाए, ठीक है। डिक्लाइन नहीं होगा, डिले हो सकता है या फिर अप्रूव होगा, ज़्यादा चांसेस मुझे अप्रूव के लगते हैं। बट यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, आज के इवेंट को ट्रेड करने की कोशिश मत करो, बहुत ज़्यादा चॉपी मार्केट रहने वाली है, लॉन्ग्स को भी उड़ाया जाएगा, शॉर्ट्स को भी उड़ाया जाएगा। और आपको एक चीज़ मैं दिखाने वाला हूँ आज जो आपके काफ़ी काम आने वाली है दोस्त। सो आज के कॉइन का नाम है इथीरियम। अब यही वीडियो देख के बंद कर दी तो समझ कुछ आएगा नहीं, और समझ कुछ आएगा नहीं तो पैसे कमाओगे कैसे। अब यहाँ पे सोलाना जैसे पंप इथीरियम कैसे हो सकता है, सीधी सीधी बात करेंगे फटाफट, और आपको मैं एनालिसिस देना चाहूँगा टेक्निकल एनालिसिस की, आपको मैं दिखाना चाहूँगा सिमिलैरिटी इथीरियम और सोलाना के चार्ट में, और आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट डेटा शो करना चाहूँगा जो अगर आप समझ जाते हो दोस्त तो आप बहुत अच्छे पैसे cryptocurrency ट्रेडिंग में बना सकते हो विदाउट गेटिंग एनी लॉसेस, ठीक है। सो रीज़न क्या होगा इथीरियम के पंप का? किसी का ध्यान नहीं है, सोलाना पे भी नहीं था, ठीक है। सब सोच रहे थे कि इथीरियम डेड हो गया है। बहुत सारे ऐसे ट्वीट आ रहे हैं ट्विटर पे, मतलब हिटर्स बहुत ज़्यादा हैं इथीरियम चेन के इस टाइम। सेम चीज़, सेम चीज़, नेगेटिविटी, सेम सब चीज़ें सोलाना के बारे में भी थी। ईथ का सप्लाई शॉक आने वाला है, क्योंकि जैसे ही ईथ की डिमांड बढ़ेगी बुल मार्केट में और ईथ का जो बर्निंग मैकेनिज्म चालू हो गया प्रूफ ऑफ स्टेक के बाद, अभी तक उसका सप्लाई शॉक हमें देखने को नहीं मिला है। मैंने पास्ट में भी वीडियो बनाई थी पिछले महीने भी, जो लोग पुराने जुड़े हुए हैं, ये सेम रीज़न सेम एनालिसिस हमने दी थी। वहाँ से इथीरियम दो सौ डॉलर प्लस है, छोटा मोटा है, बट मैं आपको आज टारगेट बताऊंगा कहाँ तक का मैं रखता हूँ, ठीक है। और एक न्यूज़ आने वाली है, ठीक है। अब बिटकॉइन ईटीएफ अगर आज अप्रूव हो जाता है इफ़, ठीक है, सो उसके बाद क्या होगा, उसके बाद न्यूज़ आने लगेगी ईटीएफ की, इथीरियम की, और वहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा ट्रेडिंग चालू करेंगे इथीरियम में, या फिर मैं बोलूँगा वॉल्यूम में सर्ज आएगा और इथीरियम भी भागेगा जैसे बिटकॉइन भागा है, ठीक है। चार्ट बहुत बढ़िया लग रहा है, लिक्विडेशन गेम यहाँ भी होगी, वो मैं आपको समझा दूंगा। पहले चलेंगे चार्ट पे, फिर चलेंगे सोलाना के चार्ट पे, फिर चलेंगे लिक्विडेशन गेम पे। तीनों चीज़ें समझ ली तो नुकसान नहीं होगा। सो चलते हैं सीधे सीधे इथीरियम के चार्ट पे। यहाँ पे आपको एक नीचे इंडिकेटर दिख रहा है जिसके बारे में आपको कुछ नहीं पता और आप जानना चाहते हो, तो ये आपको जनवरी में लॉन्च होता दिखेगा, जिसको बनाया है हमारे प्रिय सब्सक्राइबर नितिन जी ने और जिसका नाम है sniper by indicator Guru and TBV. So यहाँ पे इसको लॉन्च करेंगे, आपको पूरा पढ़ाएंगे इसके बारे में और कैसे आप इसको यूज़ कर सकते हो। अभी मैं यहाँ पे आपको कुछ चीज़ दिखाना चाहूँगा। सो यहाँ पे आप एक पैटर्न देख सकते हो, राइट। थोड़ा सा जूम इन करते हैं चार्ट को। सो काफ़ी सारे यूट्यूबर क्या करते हैं, सिर्फ कॉइन का नाम बता के वीडियो कर देते हैं बंद, और हम कोशिश करते हैं आपको टेक्निकल और फंडामेंटल एक ही वीडियो में देने की। सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हायर लोज बन रहे थे, राइट, दैट इज़ ग्रेट. यहाँ पे एक रेजिस्टेंस थी जिसको इथीरियम तोड़ नहीं पा रहा था, और ये जो सितंबर का बॉटम था या फिर बोल सकते हो बियर मार्केट का जो बॉटम था, वहाँ से ये पंप आता हमें दिख रहा है, राइट। सो एक चीज़ बहुत इंटरेस्टिंग मुझे लगती है यहाँ पे, ये रेंज। तो जब भी हमने ऐसी रेंज देखी है, अगर आप ये देखोगे वाइट बॉक्स, सो ये थ्री डे टाइम फ्रेम का चार्ट है। थ्री डे टाइम फ्रेम में पहली बार, पहली बार दिन कितने बचे हैं, दो दिन चौदह घंटे बचे हैं दोस्त, ठीक है। इसके ऊपर अगर इथीरियम क्लोज कर देता है इस बॉक्स रेंज के ऊपर, तो मैं जो टारगेट मानता हूँ इथीरियम का, तो मैं वीकली टाइम फ्रेम में देखना चाहूँगा, और टारगेट मेरे हिसाब से बत्तीस सौ तक का टारगेट हम इथीरियम का मान सकते हैं, जो कि यहाँ से कितना होगा दोस्त, यहाँ से होगा thirty six thirty five percent का पंप। अब आप लोग ये सोच रहे होगे कि इथीरियम में थर्टी फाइव परसेंट पंप भी आ जाएगा तो ऐसा क्या उखाड़ लेंगे हम, तो भाई ऐसा होता है जब इथीरियम भागेगा तो इथीरियम के इकोसिस्टम में भी तो बहुत सारे कॉइन हैं जिन पे आप ध्यान देके अच्छा पैसा बना सकते हो, और उनकी अपडेट्स, उनके चार्ट्स आपको मैं टेलीग्राम और ट्विटर पे अपडेट्स ज़रूर करूँगा। अब हम दोबारा चलेंगे थ्री डे टाइम फ्रेम पे। यहाँ पे हम अपने इंडिकेटर को एक बार स्टडी करना चाहेंगे। सो यहाँ पे इंडिकेटर जो है हमारा बुलिश सेटअप में है। यहाँ पे आपको एक क्लाउड दिख रहा है और यहाँ पे आपको दिख रहे हैं तीन oscillators. So oscillator red, oscillator green and oscillator white. So bullish scenario में क्या होता है, अगर आप देखेंगे सो यहाँ पे देखिए, ठीक है, इस एरिया में देखिए, इस एरिया को देखिए, मैं मार्क कर देता हूँ। मैं पढ़ाना भी चाह रहा हूँ आपको इस इंडिकेटर के बारे में कि किस तरीके से ये काम करता है। थ्री डे टाइम फ्रेम में हमने देखा, ठीक है। सो यहाँ पे कंडीशन क्या थी हमारे ऑसिलेटर्स की, ठीक है। हमारे ऑसिलेटर की कंडीशन यहाँ पे ये थी कि red oscillator green oscillator white के ऊपर था, अप ट्रेंड में था, विच इज़ गुड। एंड ये जो क्लाउड था ये इस वाइट लाइन के ऊपर आ गई। वाइट लाइन क्या है, क्लाउड क्या है, ये मैं आपको कोर्स में समझाऊंगा। पर यहाँ पे एक चीज़ हमें दिख रही है, अभी क्लाउड वाइट लाइन को अगर क्रॉस कर देता है तो सेम ऐसी कंडीशन बन जाएगी थ्री डे टाइम फ्रेम में। अब दो दिन की क्लोजिंग बाकी है यहाँ पे, ठीक है। फंडामेंटल्स मैंने समझा दिए आपको। देखोगे अगर मार्केट का सेंटिमेंट सेम वैसा है जैसे सोलाना में, ज़्यादा लोगों का इंटरेस्ट है नहीं, ठीक है। और यहाँ पे एक चीज़ देख सकते हो आप, जब ये हमारा कंडीशन मीट हुआ था उसके बाद हमें यहाँ पे इथीरियम में 50% तक का पंप देखने को मिला था। सेम कंडीशन यहाँ बनती हुई हमें दिख रही है। अब हम इसको देखेंगे वन डे टाइम फ्रेम में, तो यहाँ देखिए क्या हो रहा है। यहाँ पे हमारा ऑसिलेटर भी बुलिश है और क्लाउड भी वाइट लाइन के ऊपर आ गया है। So this is a bullish situation जहाँ पे हमें इथीरियम में मूव बनता दिख सकता है। अब पहली बात तो ये दोस्त कि जब मैं आपको daily three day time frame, four hour time frame देख के चार्ट के एनालिसिस दे रहा हूँ, तो इसको देख के आप लॉन्ग शॉर्ट नहीं कर सकते हो, क्योंकि आप करोगे तो आपका नुकसान होना पक्का पक्का है, ठीक है। लोग यहाँ पे नहीं समझते हैं कि क्या टाइम फ्रेम है। पहले अगर आपको फ्यूचर ट्रेडिंग करनी भी है तो थोड़ी सीखने की कोशिश करो दोस्त, तभी आप यहाँ पे पैसा बना पाओगे। अब ये वाला अगर आप पंप देखोगे इथीरियम का, दिस पंप, इसको भी हम मार्क कर लेंगे। इससे हमें पता लगता है कि हमारा ऑसिलेटर कितना स्ट्रॉन्ग है, किस तरीके से काम करता है। हम अपनी स्ट्रैटेजी को बैक टेस्ट कर सकते हैं। सो यहाँ पे हमने दो बार पंप डिटेक्ट किया आपके सामने सामने चार्ट पे, और ये देखिए यहाँ पे भी सेम कंडीशन आई, राइट। यहाँ से हम बोल सकते हैं कि हमारे लिए एक पंप रेडी हुआ जब ये क्लाउड वाइट लाइन के ऊपर चला गया। तो क्लाउड का भी बहुत ज़्यादा गेम है और ऑसिलेटर्स का भी बहुत ज़्यादा गेम है। इसको हम दो महीने से टेस्ट कर रहे हैं। विद इन नेक्स्ट फाइव डेज ये प्रो चैनल में दे दिया जाएगा और उसके बाद पब्लिकली इसको हम लॉन्च करेंगे, आपको पढ़ाएंगे और आप इसको यूज़ कर सकते हैं अपनी ट्रेडिंग जर्नी में भी। तो ऑल एंड ऑल अगर आप देखोगे, ऑसिलेटर की बात मैंने आपको बता दी कि कैसे यहाँ पे बुलिश सिनेरियो बन सकता है। यहाँ पे हम मार्क करेंगे, हमें क्लाउड ऊपर जाता चाहिए। थ्री डे टाइम फ्रेम की दो दिन बाद यहाँ पे अगर क्लोजिंग हो जाती है तो चांसेस अच्छे बनेंगे पंप के। और सोलाना का चार्ट जो मैं आपको बोल रहा था, अब मैं यहाँ से इंडिकेटर को हटाऊंगा, ठीक है। सो यहाँ पे पंप सिनेरियो हमने देख लिया, यहाँ पे बन सकता है, जो यहाँ पे भी बना था यहाँ पे भी बना था। सो अब यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, ये भी हटा देते हैं जो हमने मार्क किया था। तो फटाफट कोशिश कर रहा हूँ चीज़ें समझाने की, बट जितना आप सीखने की कोशिश करोगे, जितना समझने की कोशिश करोगे, उतना पैसा आपका बनता चलेगा। अगर आप सीखोगे नहीं, स्पून फीडिंग से पैसा नहीं बनेगा क्रिप्टो में, राइट। सो यहाँ पे हमने देख लिया पैटर्न, आपने देखा हायर हाई हायर लोज, ये रेजिस्टेंस टूट गई है, इसके ऊपर कंसोलिडेशन हो रही है, विच इज़ बुलिश. एंड मैंने आपको रीजंस बता दिए हैं कि क्या रीज़न हो सकता है इथीरियम के पंप का, राइट। सो वीडियो पूरी जो देख रहा है उसको सब कुछ समझ आएगा, जो स्किप करके चलेगा उनको कुछ नहीं समझ आएगा। अब बात करते हैं हम सोलाना की।
तो सोलाना में भी सेम पैटर्न दोस्त आपको दिख नहीं रहा है। ये देखो सेम पैटर्न, इथीरियम देखो बॉटम से हायर लोज, यहाँ बने higher lows. Let me just mark it for you ताकि आपके लिए थोड़ा सा ईजी हो जाए। तो यहाँ पे हम इसको मार्क कर लेते हैं हायर लोज एंड यहाँ रेंज टूटी, रेंज का ब्रेकआउट हुआ एंड उसके बाद आपने देखा ही है पंप कैसा रहा, राइट। सो ऐसा ही पंप हम एक्सपेक्ट करते हैं इथीरियम में। बट अब एक बात आपको मैं बता देता हूँ जो आपको मैं इस वीडियो में दिखाना चाहता था, जो हमारे बहुत काम आती है बचने में, लिक्विडेट होने से बचाने में, स्टॉप लॉस होने से बचाने में। सो इथीरियम बुलिश है, ये आपको पता लग गया, मुझे पता है, और हमारे जैसे और भी बहुत लोग हैं जिनको बहुत नॉलेज है, हम अकेले तो नहीं है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं लॉन्ग शॉर्ट डेटा इथीरियम का। सो यहाँ पे ये डेटा क्या बताता है कि जो लॉन्ग्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा खतरे में यहाँ पे हैं, क्योंकि excess of longs are there. अगर आप देखोगे डेटा को तो 344 लॉन्ग्स लिक्विडेशन है और 87 शॉर्ट्स लिक्विडेशन है यहाँ पे। तो मार्केट जो है, जो वेल्स हैं, उनको फ़ायदा तब होगा जब इथीरियम यहाँ पे थोड़ा डंप हो जाएगा। तो मैक्सिमम लिक्विडेशन लेवल ये वाला है, सो इसको हम देख लेते हैं, जो कि बन रहा है 2300 तक। तो 150 डॉलर का ऊपर नीचे बिल्कुल हो सकता है, बट मैं आपको बता रहा हूँ बड़े टाइम फ्रेम में इथीरियम बुलिश होने वाला है। तो ये डेटा देख के आपको क्या समझ आता है कि अभी आपको दोस्त नहीं करना है, ठीक है, नहीं करना है इसको लॉन्ग, क्योंकि अगर आप लॉन्ग करोगे तो आप मैक्सिमम रिटेल के साथ यहाँ लॉन्ग कर रहे हो और वेल्स आपको उड़ाएंगी। इसका आपको मैं एग्जांपल एक दे देता हूँ। मैंने ट्विटर पे शेयर किया था, तो काफ़ी सारे लोगों ने देखा होगा, तो ट्विटर पे आया ज़रूर करो क्योंकि मैं आपको काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे समझा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने बताया था आपको, ठीक है, मैंने तेईस घंटे पहले, अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो मैंने बताया था कि bitcoin E T F can't save you, ठीक है। यहाँ पे आप लॉन्ग्स का डेटा देखो कैसा था, और ये सारी लॉन्ग्स वाइप कर दी गई, फोर्टी फोर एट हंड्रेड तक वाइप कर दिया गया मार्केट को, ठीक है। तो जब भी ये ग्रीन होता है ऐसा मूव ज़रूर आता है। तो ये जो मैनिपुलेशन हुई, ठीक है, कहीं ना कहीं आप देखोगे एस ई सी के थ्रू हुई। अब एस ई सी को इससे क्या फ़ायदा हो रहा है हमें नहीं पता, बट वेल्स को फ़ायदा यहाँ पे हो गया, ठीक है। और एक और चीज़ दिखा देता हूँ मैं आपको, मैंने यहाँ पे दिया था रेंडर का अपडेट। जब रेंडर था three point six eight dollars पे, मैंने बोला था यहाँ पे शॉर्ट मत करो, और उसके बाद रेंडर 4.25 तक चला गया। तो जिन लोगों ने यहाँ पे शॉर्ट कर रखा था, यहाँ पे आप देख रहे हो शॉर्ट का डेटा ज़्यादा था, राइट, शॉर्टर्स बहुत ज़्यादा थे, 590 लोगों ने शॉर्ट कर रखा था। पोजीशंस की बात अगर हम करें, नॉट एग्जैक्टली पीपल, बट यहाँ पे जो लिक्विडेशन लॉन्ग्स की थी वो बहुत कम थी, तो मार्केट लॉन्ग की तरफ चली गई। अब एक और चीज़ दिखा देता हूँ, जब यहाँ पे ऐसा ऐसा हमने देखा क्लाउड बनता हुआ ग्रीन, सो यहाँ पे आपने देखा किस तरीके का डंप आया, this is the price. So एक डंप आ सकता है इस लेवल तक, मैं मानता हूँ आ सकता है, जो कि लेवल हम मान सकते हैं 2300 तक का। और वर्स्ट केस सिनेरियो में, वर्स्ट वर्स्ट केस सिनेरियो में आप देख सकते हो लेवल 2100 निन्यानवे तक का। और जब यहाँ तक आएगा तो ऑब्वियसली अगर लेट लॉन्गर्स हैं मार्केट में तो लेट शॉर्टर्स भी होंगे और उनको भी कोई नहीं बचा पाएगा। तो इन चीज़ों में ना पड़ो अगर आपको नहीं करना आता। स्पॉट इज़ द किंग. अगर आपको फ्यूचर ट्रेडिंग करनी भी है तो अपने कैपिटल के फाइव टेन परसेंट से ट्राई करो, सीखो, समझो, और जब आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हो तब आप सोचो कि रोज़ इससे आप पैसे बना पाओगे। तो मिलेंगे दोबारा नई वीडियो में। चार्ट की सिमिलैरिटीज़ आपको दिखा दी हैं, लॉन्ग शॉर्ट डेटा आपको दे दिया है, आपको बता दिया है मैंने कि क्या रीज़न हो सकता है, आपको बता दिया है कि किस तरीके से मार्केट आपको परेशान करने वाली है। बट अगले दो साल दोस्त bull run ही होने वाला है। तो मिलेंगे दोबारा नई वीडियो, नई कंटेंट और नई अर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ के साथ। ब्लॉग व्लॉग पे मैं हूँ आपका होस्ट लक्ष्मण। ट्विटर पे फॉलो कर लेना, टेलीग्राम पे कर लेना ज्वाइन, बिकॉज आगे जो जो अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे नहीं दे सकता हूँ, पर टेलीग्राम पे ज़रूर दूंगा। और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा दोस्त। मिलते हैं दोबारा, टेक केयर।